Hello everyone, welcome to my channel healthy home restro. आज हम बनाएंगे घर पे रेस्टोरेंट स्टाइल Malai Soya Chaap, जो स्नैक्स है स्टार्टर में हम लेते हैं। तो ये सोया चाप पे आपको पता होगा कि ये प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है, हाई प्रोटीन होता है। अगर आप मार्केट से फ्रेश सोया चाप ले आते हैं और उसको घर पे रेस्टोरेंट स्टाइल कैसे बना लेते हैं, तो उसकी रेसिपी आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से। जैसे हम सोचते हैं कि मार्केट में जैसे मिलता है रेस्टोरेंट में, वैसे हम घर पे नहीं बना सकते चाप की रेसिपी। मैंने अभी चाप मसाला भी डाला हुआ है ग्रेवी वाला। तो आज हम स्टार्टर बनाएंगे। तो चलिए फिर आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज की रेसिपी में Malai Soya Chaap बनाने के लिए हमें चाहिए होगा चाप, जो मार्केट से मैंने ये फ्रेश मंगवाया हुआ है। तो 250 ग्राम चाप है ये। अब इसको क्या करेंगे, इसको हमें कट करना है। तो कट करने के लिए जैसे ये चाप लेंगे और इसको बीच से नाइफ के सहारे से इसको बीच से ऐसे कट लगाएंगे और पूरा नीचे तक ऐसे इसको काट देंगे। जब आप देखेंगे तो ये दो पीसेज में ऐसे हो जाएगा और जो इसमें स्टिक रहता है इसको निकाल देंगे। अब चाप जो है कट गया है, अब इसे फ्राई कर लेते हैं। चाप को फ्राई करने के लिए तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें डाल देंगे। गैस जो है अभी हाई फ्लेम पे रखना है। चाप को हाई फ्लेम पे हमें तब तक इसको फ्राई करना है जब तक कि हल्का ब्राउन कलर ना हो जाए, तब तक इसको ऐसे ही फ्राई करेंगे। फिर बीच में जब नीचे का हो जाएगा तो इसको पलट देंगे। जब तक कि चाप फ्राई हो रहा है तब तक क्या करते हैं, हम चाप के लिए मैरिनेशन का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो ये मैंने दही को बांध के रखा था। दही जो हम डालेंगे मैरिनेशन में तो पानी इसमें नहीं होना चाहिए, तो इसको 4-5 घंटे के लिए बांध के रख देंगे ताकि पानी पूरा निकल जाएगा। अब दही में ही ले लेंगे अदरक लहसुन पेस्ट। अब इसी में डाल देंगे भुना जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर ले लेंगे, गरम मसाला डाल देंगे, चाट मसाला पाउडर डाल देंगे, नमक ले लेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ले लेंगे, इलायची पाउडर ले लेंगे। अब इसी में नींबू का रस ले लेंगे। अब इसी में ले लेंगे फ्रेश क्रीम। अब इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है, खूब अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब जैसे ही मैरिनेशन का मसाला अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसमें हम क्या करेंगे, कसूरी मेथी जो है क्रश करके डाल देंगे। फ्लेवर इससे बहुत अच्छा आ जाएगा और इसे हल्के हाथों से मिला देंगे। अब मैरिनेशन का मसाला तैयार हो गया है। अब चाप को देख लेते हैं। चाप जो है वो अच्छे से फ्राई हो गया है। जैसे ही ब्राउन हुआ है इसको प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे कुछ मिनट के लिए हम रूम टेम्परेचर पर रखेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए, अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। अब चाप जो है ये पूरा ठंडा हो गया है, मतलब इसको फ्रिज में नहीं रखना है, नॉर्मल छोड़ देंगे, रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा। और ये तैयार है मैरिनेशन का मसाला। तो अब क्या करना है, हमें इसको मैरिनेशन का मसाला जो है बहुत अच्छे से लगाना है। तो हाथों से ही लगाते हैं, चम्मच से नहीं हो पाएगा। बहुत अच्छे से कोट करना है पूरा दोनों तरफ से। तो हाथों पे अच्छे से मसाला लेके और इसको अच्छे से एक तरफ से लगाएंगे, फिर उसको पलट के दोनों साइड से, मतलब इसको एक तरह से पूरी तरह से हमें कोट करना है। चाप जो है अच्छे से मैरिनेशन का मसाला जो है इस पे लग गया है, अच्छे से मैंने इसको लगा दिया है दोनों साइड से। थोड़े से प्याज के टुकड़े मैंने ऐसे स्क्वायर शेप में काट के इसको अलग कर दिया था, ये ऐसे रखा हुआ है, तो ये भी इसी में डाल देंगे, जो मैरिनेशन का है इसी में डाल देंगे। और इसको हल्के हाथों से इसमें भी ऐसे घुमा देंगे हाथ, ताकि जो प्याज पे हमारे जो मैरिनेशन का मसाला है वो भी कोट हो जाएगा। चाप जो है अच्छे से मैरिनेशन हो गया है इसका। अब इसे हमें तंदूर करना है, तो हम गैस पे इसको तंदूर करेंगे। तो चलिए फिर वो देख लेते हैं। चाप को तंदूर करने के लिए जैसे कि मेरे पास ये हम लोग भरता वगैरह बनाते हैं तो बैगन का जो भुनने का आता है स्टैंड, मैंने वो लिया हुआ है। इसके जगह अगर आपके पास सीख हो तो उस पर बना सकते हैं, नहीं तो फिर ये सिंपल तवा पे भी अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो गैस को अभी स्लो रखेंगे और जो मैरिनेशन में चाप डाला हुआ है उसको किसी चिमटे से उठाएंगे या चम्मच से, जैसे इजीली आप उठा सकते हैं। और इसको उठा के और थोड़ा सा गैप दे के हम इसको रखेंगे। बीच में थोड़ा सा गैप होना चाहिए, साथ में प्याज भी आ जाएगा तो कोई बात नहीं। तो जितना आ जाए स्टैंड पे उसी हिसाब से रखें। इसको धीमे गैस पे ही हमें इसको एक तरह से रोस्ट करना है। तो थोड़ा सा स्टैंड को घुमाते जाएंगे, जैसे लगेगा कि कहीं से धुआं आ रहा है तो स्टैंड को क्या करेंगे, थोड़ा सा घुमा देंगे। इसको अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। जो प्याज के टुकड़े थे इसको भी मैंने इस पे बीच बीच में प्याज का लगा दिया है। मेरे स्टैंड पे 3 आया है तो 3 मैंने चाप रख दिया है, कुछ टुकड़े प्याज के रख दिए हैं। इसमें आप शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, टमाटर भी डाल सकते हैं। तो एक साइड से ये हो गया है, अब इसको पलट देंगे।
ऐसे ही पलट के Chaap को अच्छे से हमें सेकना है। और ये चीज़ ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा इसको हमें रोस्ट नहीं करना है, क्योंकि Chaap जो है पहले अच्छे से फ्राई हो गया है, कुक है। और जो हमने इसमें मैरिनेशन में डाला है मसाला, तो उसमें जो कच्चापन ले आएगा वो है अदरक लहसुन पेस्ट। तो बस उसी का कच्चापन हमें निकालना है, उतने ही देर हमें इसको फ्राई करना है। अब ये अच्छे से हो गया है तो हम यहाँ पे जब देखेंगे कि एक अगर बीच का जो है जहाँ पे गैस आ रही है ज़्यादा, तो अगर वो हो गया है तो उसको निकाल देंगे और फिर से जो जगह खाली है उसमें दूसरा Chaap रख देंगे। ऐसे ही हमें बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगाना है, क्योंकि सारा कुछ ऑलरेडी कुक्ड है। तो बस कुछ मिनट के लिए इसको हल्का सा हमें रोस्ट करना है। अब ये वाला Chaap जो है ये हो गया है, तो इसको प्लेट में निकाल देंगे। और अब यहीं पे जो और बाकी के Chaap है ऐसे ही बारी बारी से इसको सेक लेते हैं। तो ये Soya Chaap जो है कितने अच्छे तरीके से गैस पे तंदूर हो गया है, बिना तंदूर के बहुत अच्छा तंदूर होके आ गया है। और उसके साथ जो ये प्याज था ये भी हल्का सा तंदूरी तंदूरी हो गया है। तो बस इसे अब हमें कट करना है। तो अब हम क्या करेंगे, चॉपिंग बोर्ड पे रखेंगे और इसको आप कोई भी शेप दे सकते हैं। Chaap को मैंने ऐसे शेप में काट लिया है, आप अपने हिसाब से कोई भी शेप में काट सकते हैं। अब इसे हमें मिक्स करना है, तो इसे एक बोल में डालेंगे। अब इसके साथ ही जो ये प्याज रखा हुआ है तंदूर करके वो भी ले लेंगे, इसी में डाल देंगे। अब इसी में इलायची पाउडर डाल देंगे, चाट मसाला ले लेंगे, कसूरी मेथी डाल देंगे हाथों से क्रश करके। यहाँ पे आप धनिया की पत्ती भी डाल सकते हैं, अभी मेरे पास नहीं है। अब इसमें डालेंगे ढेर सारा क्रीम। क्रीम को अच्छे से फेंट लेंगे पहले। अब इसी के ऊपर डाल देंगे बटर। तो बटर जो है रूम टेम्परेचर होना चाहिए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बन गया ना मज़ेदार सा स्टार्टर घर पे रेस्टोरेंट स्टाइल, वो भी बिना तंदूर के गैस पे। तो देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अभी इसको सर्व करना है, लेकिन मुझसे रहा नहीं गया है, तो मैंने सोचा पहले मैं टेस्ट कर लेती हूँ। बहुत ही यम्मी मतलब लग भी रहा है टेस्ट में, और कितने आसान तरीके से बन गया। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए, घर पे बड़े आराम से बन जाएगा और घर पे बैठे बैठे आप तंदूरी Soya Malai Chaap का आनंद ले सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करिए। और चैनल पे अगर आप नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक, तो आगे और मेरे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं न्यू मज़ेदार डिशेज के साथ। Thank you.